आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो, इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि boat covers 24 kilometre upstream, 36 kilometre downstream in 24 घंटा, जबकि 36 kilometre upstream and 24 kilometre downstream in 21 घंटा। तो what is the difference between the speed in boat and the and that of the current. ठीक है, तो अब देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ upstream, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ क्या, downstream लिख रहा हूँ। अब upstream में जब 24 किलोमीटर जाता है और downstream में जब 36 किलोमीटर जाता है, ठीक है, तो इसको 24 घंटे लगते हैं। अब दूसरे केस में क्या कह रहा है, एक तो आप इक्वेशन बना सकते हैं, दूसरा तरीका मैं आपको सिखा रहा हूँ यहाँ पे। दूसरे केस में क्या कह रहा है कि जब दूसरे केस में 36 किलोमीटर upstream जाता है और downstream में 24 किलोमीटर जाता है, तो हमारा जो टाइम है वो 21 घंटे लग रहा है। ठीक है, तो अभी देखिए एक चीज यहाँ पे आप समझने की कोशिश करिए कि अगर, अगर मेरा upstream का स्पीड 12 किलोमीटर बढ़ रहा है, ठीक है, और downstream का जो स्पीड है वो 12 किलोमीटर माइनस हो रहा है, तो हमारा जो टाइम टेकन है वो क्या हो रहा है, 3 घंटा माइनस हो रहा है। क्लियर है बात? तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो टोटल मिला के कितना है, 30, 20, 50 और 10 60। मतलब अगर 24 से 36 हो रहा है, अभी हमें 24 और मैं इसको एक्स्ट्रा कर दूँ, 24 अगर और मैं एक्स्ट्रा कर दूँ इसको, तो 30, 20, 50 और 60 हो जाएगा। मतलब upstream में अगर इसको 60 जाना हो, upstream में अगर इसको क्या जाना हो, 60 जाना हो, ठीक है, तो जब 60 है तो downstream में हमारा क्या है, 0 हो गया। मतलब अगर 12 बढ़ता था तो 3 माइनस होता था, यहाँ पे 24 बढ़ा है मतलब 6 माइनस होगा। मैं यहाँ पे 6 आर माइनस कर रहा हूँ, मतलब यहाँ पे क्या होगा, 15 घंटे होगा। तो 60 किलोमीटर upstream जाने में उसको 15 घंटे लग रहे हैं। ठीक है, 60 किलोमीटर upstream जाने में उसको कितने घंटे लग रहे हैं, 15 घंटे लग रहे हैं। मतलब upstream का स्पीड यहाँ से मुझे निकल के आ गया कितना, 60 बाई फिफ्टीन इक्वल टू 4 किलोमीटर पर आवर। समझ में आ गया। अब देखिए अगर मैं यहाँ पे कुछ और निकालने की कोशिश करूँ, सपोज करिए कि मैं यहाँ पे कुछ और निकालने की कोशिश करता हूँ कि इस बार तो मैं upstream में किया था, अगली बार मैं यही काम अगर downstream में कर दूँ, upstream downstream में कर दूँ, तो पहले 24 36 से लेके 24 घंटे लग रहे थे, अभी क्या है, अभी है 36 और 24 से मुझे 21 घंटे लग रहे हैं। तो देखिए अब downstream में मैं यहाँ से पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा हूँ बारह, तब जाके मुझे क्या लग रहा है, तीन घंटे का एक्स्ट्रा टाइम लग रहा है, ठीक है। तो अभी मुझे यहाँ से और अगर 24 ऐड करना हो, मतलब क्या कि इसमें मुझे छह घंटे ऐड करने पड़ेंगे, मतलब तीस घंटे लगेंगे। समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे? ये सिक्सटी हो जाएगा, छत्तीस प्लस चौबीस सिक्सटी और चौबीस प्लस छह थर्टी, ठीक है। तो अब यहाँ से मैं down stream के बारे में यहाँ पे बता सकता हूँ कि down stream का जो वैल्यू होगा वो 60 किलोमीटर down stream जाने में मुझे कितना 30 घंटा लगेगा, मतलब down stream का जो स्पीड होगा वो दो किलोमीटर पर आवर होगा। समझ पा रहे? तो यहाँ पे डिफरेंस पूछा है अपने से किस चीज का, बोट का और करंट का। तो upstream में चार किलोमीटर पर आवर है और down stream में कितना है, दो किलोमीटर पर आवर है। तो यहाँ से जो डिफरेंस आएगा वो क्या आएगा, एक बार हो जाएगा मैन का स्पीड और बोट का स्पीड अगर आपको निकालना है तो एक बार चार प्लस दो छह बाई बाई तीन हो जाएगा, छह बाई दो मतलब तीन, और एक बार होगा चार माइनस दो यानी दो, दो भागा दो कितना हो जाएगा वन। यानी कि डिफरेंस पूछा गया है तो डिफरेंस यहाँ से आप क्लियरली देख सकते हैं कि दो किलोमीटर पर आवर का क्या है, डिफरेंस है। तो हमारा कौन सा आंसर होगा, ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर होगा। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।